गुरु के साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, आज दासी ओजस्वी वक्ता और निरंकारी प्रचारक आदरणीय पूजनीय महात्मा संत कुलदीप सिंह जी की जीवनी के ऊपर प्रकाश डालते हुए आप जी के चरणों में विचार रखेगी। साध संगत जी, इनका जन्म 1 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ और 19 जनवरी 2024 को ये निरंकार में लीन हो गए। इनके बारे में आदरणीय महात्मा राम कुमार सेवक जी ने कहा है, क्या भूलूं क्या याद करूं। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की अध्यक्षता में हो रहे वार्षिक समागम के कवि दरबार में उन्होंने कहा था, कुलदीप बेशक लाभ सिंह प्रधान दे घर जन्मिया, पर तेरे दरबान दे दर, दरबान तेरे दरबान दे दरबान दा दरबान हाँ। साध संगत जी, कहते हैं महात्मा कुलदीप सिंह जी आदरणीय महात्मा जे आर डी सत्यार्थी जी के शिष्य थे। बोलने की कला उन्होंने उन्हीं से ही सीखी। वार्षिक समागम का आंखों देखा हाल मैं आदरणीय निर्मल जोशी जी के मार्गदर्शन में लिखता था। आदरणीय महात्मा निर्मल जोशी जी खुदा के मुंशी कहे जाते थे और उनकी बात हर कोई सह नहीं सकता था। निरंकारी राजमाता कुलवंत कौर जी के भी महात्मा आदरणीय महात्मा कुलदीप सिंह जी बहुत ही करीब थे। परम ममतामयी राजमाता जी ने हमेशा उन्हें अपने बेटे की तरह प्यार दिया। वे ओजस्वी वक्ता थे और मिला, लेकिन निरंकारी प्रदर्शनी के माध्यम से हम लोगों ने कितने ही साल एक साथ सेवाएं दी। ये बात हमारे आदरणीय महात्मा राम कुमार सेवक जी बता रहे हैं। वे कहते हैं कि निस्संदेह वे बहुत बढ़िया कार्यकर्ता और अधिकारी थे। अगर उन्होंने कोई वादा कर दिया तो उसे पूरा करके दिखाते थे। निरंकारी प्रकाशन विभाग में उनकी नियुक्ति हुई। उस वर्ष कहते हैं कि वर्ष 1986 में मेरी मेरे प्रकाशन विभाग में नियुक्ति हुई। उस वर्ष वार्षिक निरंकारी संत समागम लाल किले के पीछे स्थित तीन मैदानों में हुआ था। वहाँ जो प्रदर्शनी लगाई गई उसमें संत निरंकारी प्रकाशनों के मुख्य संपादक संत साहित्यकार निर्मल जोशी जी और उनके सुपुत्र आदरणीय विनय जोशी जी के मार्गदर्शन में मेरा प्रवेश निरंकारी प्रदर्शनी में हुआ। उस वर्ष निरंकारी प्रदर्शनी को चार भागों में बांटकर मिशन के वैश्विक प्रभाव को बेहतर ढंग से दिखाया गया था। आर्ट ग्रुप में आर्ट ग्रुप में जो आजकल बड़ी भूमिका निभा रहे हैं, दीपक बग्गा जी भी निरंकारी प्रदर्शनी की उस टीम में शामिल थे। पूज्य निर्मल जोशी जी पूज्य कुलदीप जी की प्रतिभा को बहुत अच्छे ढंग से पहचानते थे, तो हम लोगों की प्रतिभा को उन्होंने प्रयोग करके निरंकारी प्रदर्शनी को बड़ा कैनवास दिया और पूजनीय कुलदीप जी ने हम लोगों की दक्षता का बेहतर इस्तेमाल किया। पूज्य कुलदीप जी की गति बहुत तेज थी और अपना लक्ष्य प्राप्त करने के लिए किसी भी साधन का इस्तेमाल वे बेहिचक करते थे और अपने सहयोगियों के कार्य में कोई दिक्कत नहीं आने देते थे। समागम की व्यवस्था में लगे हुए ठेकेदारों और उनकी टीम से भी वे बढ़िया काम करवा लेते थे। मेरे साथ उनका संबंध उतार चढ़ाव भरा रहा। एक बार की बात है, दफ्तर जाने से पहले, ऑफिस जाने से पहले उन्होंने मुझसे ग्राउंड में पहुंचने के लिए कहा, लेकिन मेरी नियुक्ति उन दिनों निर्माण भवन थी और चार बसें बदलकर मुझे वहां पहुंचना पड़ता था। मुझे ग्राउंड तक पहुंचने में रात के आठ बज गए। मुझे देखकर वे खुश हुए और मेरे खाने पीने की, भोजन की व्यवस्था भी की। कुछ ही समय बाद प्रदर्शनी में निरंकारी राजमाता जी का आना हुआ। पूज्य कुलदीप जी निरंकारी राजमाता जी से बहुत अच्छी तरह बातें कर लेते थे, बहुत खुले हुए थे और उन्होंने राजमाता जी से मेरी कंप्लेंट करते हुए कहा, माता जी ये सेवक जी हैं जिन्हें मैंने सुबह आठ बजे बुलाया था और ये अब आए हैं। मुझे बिल्कुल आशा नहीं थी कुलदीप जी मेरे साथ ऐसा व्यवहार करेंगे, लेकिन निरंकारी राजमाता जी ने बात संभाल ली और कहा, चलो आ तो गए हैं। उन्नीस सौ इक्यासी में मैं इंटरमीडिएट का छात्र था और मुरादनगर में पढ़ता था। निरंकारी यूथ फोरम के जो पांच लक्ष्य थे उनका प्रचार प्रसार भी करता था। पूज्य कुलदीप जी ने मेरा नाम किसी से पता किया और मंच से प्रशंसा की। उन्नीस सौ छियासी के बाद जब प्रकाशन विभाग में सेवा मिली तो निरंकारी प्रदर्शनी में सेवा का सौभाग्य मिला और सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के ब्रह्मलीन होने और युग निर्माता माता सविंदर जी के समय तक चलता रहा।
कुलदीप पूज्य कुलदीप जी के महाप्रयाण के बाद युवावस्था का वह संपर्क टूट सा गया है। पिछले वर्ष उन्होंने मुझसे कहा था, आप तो हमें भूल ही गए हैं। तब मैंने कहा था, जी नहीं, आपको कभी भूल नहीं सकता। आज वे इस नश्वर शरीर को छोड़कर इस अनंत निरंकार में जा मिले हैं, लेकिन उनकी याद हमेशा बनी रहेगी। साध संगत जी, ये उनके जीवन की जीवनी पूज्य महात्मा राम कुमार सेवक जी ने बताई है कि वो बहुत ही अच्छे वक्ता भी थे और किस तरह उन्होंने मंडल में, हमारे nirankari mandal में किस तरह उन्होंने सेवाएं निभाई, किस तरह वो लगातार लगे रहे और सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज का भी उन्हें आशीर्वाद मिलता रहा। और 19 जनवरी 2024 को वो इस ब्रह्म में लीन हो गए। अंतिम श्वासों तक वो गुरु के दर पर जुड़े रहे और अपनी तोड़ निभा कर गए। ऐसे थे हमारे पूज्य और मन प्यारे महात्मा कुलदीप सिंह जी, जिनकी याद को भुलाया नहीं जा सकता। इस तरह उनकी यादें दासी ने आप जी के साथ शेयर की है। आप जी इसी तरह उनको उनकी जो शिक्षाएं हैं, जो उन्होंने हमें हर पल सिखाया है कि गुरु के दर पर अपनी तोड़ निभानी है, तो हमने उनके कर्म को देखते हुए ऐसे ही हमने भी अंतिम श्वासों तक सेवा सिमरन सत्संग करते हुए गुरु के दर पर अपनी तोड़ निभानी है। कहते हैं sampuran avtar vani में शब्द भी है, शब्द नंबर 150, ਮੌਤ ਦੇ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਧੁੰਦ ਗੁਬਾਰ ਹਨੇਰਾ ਏ, ਗਿਆਨ ਦੀ ਜੋਤੀ ਪਾਸ 'ਚ ਤੇਰੇ ਚਾਨਣ ਰਸਤਾ ਤੇਰਾ ਏ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਐਸ ਜਹਾਂ ਦੀ ਉੱਥੇ ਰੱਖਣਾ ਮੇਲ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਨਾਮ ਦੀ ਦੌਲਤ ਬਾਝੋਂ ਦੂਜਾ ਹੋਣਾ ਖੇਲ ਨਹੀਂ, ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ ਖਾਲੀ ਹੱਥ ਸੀ ਕਾਰੂ ਅਤੇ ਸਿਕੰਦਰ ਦਾ, ਸਤਿਗੁਰ ਬਾਝੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾਥੀ ਧਰਮਰਾਜ ਦੇ ਮੰਦਿਰ ਦਾ। सतगुरु के बिना किसी ने भी आगे रक्षा नहीं करनी है। सतगुरु का जिसने सहारा ले लिया है उसका लोक सुखी परलोक सुहेला हो गया है। जिस तरह ये महात्मा सतगुरु के चरणों में तोड़ निभा गए हैं, इसी तरह हम भी सतगुरु के चरणों में तोड़ निभाएं और इस ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त करके अंतिम श्वासों तक सेवा सिमरन सत्संग में लगे रहें। आज के जो दासी ने विचार रखे हैं, ये पूजनीय महात्मा कुलदीप सिंह जी के श्रद्धांजलि समारोह के ऊपर रखे हैं। आप जी ये विचार आप जी ये विचार प्रवान करें। अगर कोई गलती हो गई हो तो क्षमा करें और दासी को भी आशीर्वाद देना कि दासी भी इसी तरह परिवार सहित सेवा सिमरन सत्संग करती रहे और इस तरह से जुड़ी रहे और आप संतों महापुरुषों का सतगुरु निरंकार दातार का आशीर्वाद पाती रहे। साध संगत जी, ये विचार करते हुए दासी से बहुत सी गलतियां भी हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना और आगे के लिए दासी को सुमत बख्शना।
सबके भले की कामना करते हुए दासी सिमरन कराएगी और सतगुरु माता जी के चरणों में यही सभी के लिए आशीर्वाद मांगेगी। यह सच्चे पातशाह सभी को अपने चरणों की प्रीत देना, सभी इसी तरह सेवा सिमरन सत्संग के रंग में रंगे रहें। प्रभु चुनरी मेरी भक्ति के रंग में रंग देना, रंग देना, रंग देना, रंग देना। ये मेरे मालिक दीन दयाल अंतिम श्वासों तक हमारी जो ये चुनरी है भक्ति के रंग में रंगी रहे। हम इसी तरह सतगुरु से आशीर्वाद प्राप्त करते रहें, सतगुरु निरंकार दातार साध संगत माँ का आशीर्वाद लेते रहें। सभी मिलकर सिमरन में साथ दें। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राज माता गुरुबचन अवतार की जय। हाँ संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.